नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों, सामान्य अध्ययन यानी कि Gk GS के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट 1000 क्वेश्चन की हमारी सीरीज चल रही है, उस क्वेश्चन सीरीज का ये नौवां पार्ट है। इससे पहले हम आठ पार्ट अपलोड कर चुके हैं, तो यदि आपने हमारे पुराने वीडियो नहीं देखे तो इनको भी देख लें। और दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में हमने जितने भी क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं। ये क्वेश्चन प्रीवियस कई एग्जाम में पूछे गए हैं और इन क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में हल करेंगे ताकि आपको याद करने की या फिर रटने की ज़रूरत ना पड़े। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में लाए हुए, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लगाएं। इसके बाद मैं आंसर बताऊंगा और क्वेश्चन के रिलेशन में जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बन सकते हैं सभी को समझाऊंगा। तो क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश जो है वो है कनाडा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। कनाडा जो है ये क्षेत्रफल के हिसाब से दूसरे नंबर पर है। तो पहला देश कौन सा है क्षेत्रफल में? तो पहला देश जो है ये है रूस। और अपने देश भारत की यदि हम बात करें कि भारत कौन से स्थान पर है क्षेत्रफल की दृष्टि से, तो भारत जो है ये सातवें स्थान पर है। ठीक है, तो दोस्तों क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा देश जो है ये है रूस। ठीक है, और अपना देश भारत जो है ये सातवें नंबर पर है। तो रूस से लगाकर भारत तक की जो रैंकिंग है वो हमें पता होना चाहिए, जो क्रम है वो हमें पता होना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी तो इनका क्रम जो है वही पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो इसके लिए एक मैंने ट्रिक बनाई है, वो ट्रिक आप याद कर लें। रोक चीस बाई एक ट्रिक है, एक वाक्य है। यदि आप इसको याद करते हैं तो पूरा क्रम आपको याद होना हो जाएगा। और ये ट्रिक बहुत ही सरल है। देखिए, कोई बाई है, ठीक है, वो कैसी है? चीस है। चीस यानी कि वो कंजूस है, तो हम उसको क्या बोल रहे हैं? रुक चीस बाई, यानी कि उस बाई को रुकने के लिए बोल रहे हैं, जो कंजूस बाई है उसको रुकने के लिए बोल रहे हैं। ठीक है, तो हम देख लेते हैं इसको कैसे हम याद करेंगे। रूस से हमारा क्या बन जाएगा? रूस। रूस पहले स्थान पर है। का से हमारा बन जाएगा कनाडा, कनाडा दूसरे स्थान पर है। ची से हमारा क्या बन जाएगा? चीन, चीन तीसरे स्थान पर है क्षेत्रफल की दृष्टि से। और सात से हमारा बन जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका, ये चौथे स्थान पर है। बी से हमारा क्या बन जाएगा? तो बी से हमारा बन जाएगा ब्राज़ील। ब्राज़ील कौन से स्थान पर है? तो ब्राज़ील पांचवें स्थान पर है। ए से हमारा बन जाएगा ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया छठवें स्थान पर है। आई से हमारा क्या बन जाएगा? इंडिया। और इंडिया कौन से स्थान पर है? तो इंडिया जो है ये सातवें स्थान पर है। बहुत ही सरल ट्रिक है, यदि आप इस ट्रिक को याद रखते हैं तो आपको क्षेत्रफल की दृष्टि से जो पहला देश है सबसे बड़ा रूस, और सातवां कौन सा देश है? तो सातवां अपना देश है भारत। ठीक है, तो पूरा का पूरा क्रम आपको यहाँ से याद हो जाएगा। तो नंबर सेकंड क्वेश्चन है, भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था यानी कि प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी? तो देखिए ये पुस्तक है, इंपॉर्टेंट है, तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में इस पुस्तक का नाम हमें याद होना चाहिए। भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था इसका हिंदी में नाम है और इंग्लिश में इसका नाम है प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया। ठीक है, ये पुस्तक लिखी है सर एम विश्वेश्वरैया ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
यहाँ से सर एम विश्वेश्वरैया से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो 16 सितंबर को इंजीनियर दिवस मनाया जाता है, ठीक है, 16 सितंबर को मनाया जाता है, किसके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? तो ये सर एम विश्वेश्वरैया के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। ये जो है एक फेमस इंजीनियर भी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री सचिवालय का नाम बदलकर प्रधानमंत्री कार्यालय कब व किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, प्रधानमंत्री का जो कार्यालय है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो प्रधानमंत्री कार्यालय की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सैंतालीस में, ठीक है, और तब इसको प्रधानमंत्री सचिवालय के नाम से जाना जाता था, ठीक है। इसको क्या कहा जाता था? प्रधानमंत्री सचिवालय कहा जाता था, लेकिन मोरारजी देसाई के कार्यकाल में, किसके कार्यकाल में? मोरारजी देसाई के कार्यकाल में 1977 में इसका नाम बदलकर प्रधानमंत्री कार्यालय रख दिया गया, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है किसके कार्यकाल में और कब इसका नाम बदला गया और इसकी स्थापना कब हुई थी। तो इसका नाम अब क्या है? प्रधानमंत्री कार्यालय, यानी कि अब इसका नाम क्या है? पीएम ऑफिस जो है अब इसका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर चार क्वेश्चन है, रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो जो रजिया सुल्तान हैं ये इल्तुतमिश की बेटी थी। किसकी? इल्तुतमिश की बेटी थी। और जो रजिया सुल्तान हैं ये भारत की प्रथम महिला शासिका हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फसलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो फसलों के अध्ययन को कहा जाता है एग्रोनॉमी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। यदि हम बात करें यहाँ पर पोमोलॉजी की, तो पोमोलॉजी किसको कहते हैं? जो फ्रूट हैं, ठीक है, जो फल हैं, फलों के अध्ययन को कहा जाता है पोमोलॉजी। और ओलोरिकल्चर लिखा है तो देखिए सब्जियों के उत्पादन से संबंधित है ओलोरिकल्चर, और फ्लोरिकल्चर किससे संबंधित है? तो फूलों की खेती से संबंधित है फ्लोरिकल्चर। और दोस्तों आपके लिए एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि सर साइंस की क्लास, तो जो साइंस की क्लास है ये 1000 क्वेश्चन की एक सीरीज स्टार्ट हुई है हमारे अल्टरनेट चैनल free education 2.0 पर, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको यूट्यूब पर सर्च करना है Free Education 2.0, या फिर मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आप वहां से वो पूरी सीरीज देख सकते हैं, ठीक है। अभी वो सीरीज स्टार्ट हुई है, उसके लगभग पाँच से छः पार्ट अपलोड हो चुके हैं, तो आप वो सीरीज भी देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला दिल्ली का सुल्तान कौन था? तो ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला दिल्ली का सुल्तान था फिरोज तुगलक। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। जो फिरोज तुगलक है ये तुगलक वंश का तीसरा शासक था, ठीक है। कौन से नंबर का था? तीसरा शासक था। और देखिए फिरोज तुगलक से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, एक इसने एक कर लगाया था, ठीक है, उस कर का नाम क्या था? उस कर का नाम था हक ए सर्ब। कर का नाम था हक ए सर्ब, और ये जो है एक सिंचाई कर था, ठीक है, एक प्रकार का सिंचाई कर था। और ये किसने लगाया था? तो ये फिरोज तुगलक ने ही लगाया था। ये तुगलक वंश का तीसरा शासक था। तो तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? गयासुद्दीन तुगलक जो है ये तुगलक वंश का संस्थापक था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान बनाने हेतु भारतीय संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए? तो संविधान बनाने के लिए जो संविधान सभा थी उसके टोटल 12 अधिवेशन या फिर 12 बैठकें हुई थी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और क्वेश्चन पूछा जाता है कि कितना समय लगा था, तो संविधान निर्माण के लिए दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन का समय लगा था, ठीक है। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, हम इसको ऐसा बोल सकते हैं कि बारह दिन कम बारह दिन कम तीन साल लगे थे, ठीक है। हम इसको ऐसा भी बोल सकते हैं याद करने के लिए, क्योंकि यदि हम इसमें बारह दिन ऐड करेंगे तो तीन साल नहीं हो जाएंगे, ठीक है। तो कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हो जाते हैं कि ग्यारह महीने थे कि बारह महीने थे। तो इस प्रकार से हम ऐसे ही याद करें डायरेक्टली कि बारह दिन कम तीन साल लगे थे जब हमारा संविधान बन के तैयार हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधीवादी अर्थव्यवस्था किस सिद्धांत पर आधारित थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इकोनॉमी का। तो गांधीवादी अर्थव्यवस्था जो है ये ट्रस्टीशिप सिद्धांत पर आधारित थी, ठीक है। इस सिद्धांत को और क्या कहा जाता है, तो इस सिद्धांत को न्यास्यता सिद्धांत भी कहा जाता है, ठीक है, न्यास्यता सिद्धांत भी कहा जाता है। और इस गांधी जी के इस सिद्धांत के अनुसार जितने धनवान, जमींदार और बड़े लोग हैं, वह लोग जितना धन उनके प्रयोग का है वह तो प्रयोग करें, बाकी का जो बचा हुआ धन है वह देश के हित में खर्च करें। ये गांधी जी का ट्रस्टीशिप सिद्धांत था, ठीक है। और गांधीवादी अर्थव्यवस्था जो है इसी सिद्धांत पर आधारित है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, इसीलिए मैंने इस वीडियो लेक्चर में ऐड किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी जो है वो है चिनाब नदी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखिए जो चिनाब नदी है इसका उद्गम कहाँ से होता है, तो हिमाचल प्रदेश का एक जिला है लाहौल स्पीति जिला, ठीक है, वहाँ से इसका उद्गम होता है। और ये जो चिनाब नदी है ये सिंधु नदी में कहाँ जाके मिल जाती है, तो एक स्थान है मीठनकोट, ठीक है, मीठनकोट एक स्थान है। और ये स्थान कहाँ है, तो ये जो स्थान है ये पाकिस्तान में है, ठीक है। और यहीं पे जो चिनाब नदी है ये सिंधु नदी में मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की किस नदी को जैविक मरुस्थल यानी कि बायोलॉजिकल डेजर्ट की उपमा दी जाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बायोलॉजिकल डेजर्ट की उपमा दी जाती है दामोदर नदी को। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए जो दामोदर नदी है इसमें अधिक मात्रा में प्रदूषक पाए जाते हैं, ठीक है, इसमें अधिक मात्रा में प्रदूषक पाए जाते हैं जो कि इसके जलीय जीवन को प्रभावित करते हैं, इसलिए इसको जैविक मरुस्थल या फिर बायोलॉजिकल डेजर्ट की उपमा दी जाती है। अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं दामोदर नदी की। तो जो दामोदर नदी है ये झारखंड और पश्चिम बंगाल में बहती है, ठीक है। और इसका उद्गम कहाँ से होता है, तो झारखंड के छोटा नागपुर पहाड़ियों से उसका उद्गम होता है और ये हुगली नदी में जाके मिल जाती है। कहने का मतलब ये है कि जो दामोदर नदी है ये हुगली नदी की सहायक नदी है, ठीक है।
और जो दामोदर नदी है इसको झारखंड में किस नाम से जाना जाता है? तो इसको झारखंड में देवनद के नाम से जाना जाता है। और यह नदी जो है बाढ़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध रहती है, ठीक है, बाढ़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है, इसीलिए इस नदी का एक उपनाम है, इसको बंगाल का शोक कहा जाता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्ट है, बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो दामोदर नदी को ही कहा जाता है। दोस्तों एक क्वेश्चन से अधिक फैक्ट मैं आपको बताता हूं, आप लोगों को पता होगा। तो यदि आपको कोई फैक्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है या फिर पूरा क्वेश्चन या फिर जितने भी क्वेश्चन है सारे आपको इंपॉर्टेंट लग रहे हैं तो आप उनको लिख सकते हैं, ठीक है, आप उनको नोट डाउन भी कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर ग्यारह क्वेश्चन है, सार्वजनिक धन का संरक्षक किसे कहा जाता है? तो सार्वजनिक धन का संरक्षक कहा जाता है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है इसको क्या कहा जाता है? तो इसको सीएजी भी कहा जाता है। और इसकी नियुक्ति का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद 148 में इसकी नियुक्ति का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर बारह क्वेश्चन है, कौन सा युग्म भारत का सबसे पूर्वी एवं सबसे पश्चिमी राज्य को दर्शाता है? तो भारत का सबसे पूर्वी राज्य और सबसे पश्चिमी राज्य कौन सा है? तो सबसे पूर्वी राज्य जो है वो है अरुणाचल प्रदेश, और पश्चिमी राज्य कौन सा है? तो सबसे पश्चिमी राज्य जो है वो है भारत का गुजरात। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा में राज्यों की सीटों का घटते क्रम में सही क्रम है। तो राज्यसभा सीटों का हमें क्रम पहचानना है, वो भी घटते क्रम में। तो देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें पता है कि उत्तर प्रदेश की सबसे ज़्यादा सीटें हैं, तो उत्तर प्रदेश तो तीन जगह आ रहा है। और इसके बाद महाराष्ट्र की सीटें हैं, तो उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, इसके बाद तमिलनाडु की सीटें हैं, फिर बिहार की सीटें हैं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन कितनी कितनी सीटें हैं, मैंने अभी आपको बताया कि राज्यसभा की सबसे ज़्यादा सीटें कहाँ पर हैं, उत्तर प्रदेश में हैं। सीटों की संख्या कितनी है, तो इकतीस जो सीटें जो हैं ये उत्तर प्रदेश में हैं। इसके बाद सबसे ज़्यादा सीटें महाराष्ट्र में हैं, कितनी हैं, उन्नीस। इसके बाद जो है अठारह सीटें तमिलनाडु में हैं, और इसके बाद जो सोलह सीटें हैं ये कहाँ पर हैं, ये बिहार में हैं। तो ये क्रम हमें पता होना चाहिए। और लोकसभा की सबसे ज़्यादा सीटें कहाँ पर हैं, तो लोकसभा की सबसे ज़्यादा सीटें भी उत्तर प्रदेश में हैं। कितनी हैं, तो इक्यासी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर चौदह क्वेश्चन है, भारत में डीएनए फिंगरप्रिंट के पिता किसे कहा जाता है? तो भारत में डीएनए फिंगरप्रिंट के पिता कहा जाता है लाल सिंह को। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन डीएनए की खोज किसने की थी, ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, विज्ञान का क्वेश्चन है। तो डीएनए की जो खोज की की थी ये की थी जेम्स वॉटसन ने। किसने? जेम्स वॉटसन ने डीएनए की खोज की थी। तो ये भी हमें याद होना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूयॉर्क शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन थोड़े से मिसप्रिंट हो गए हैं। तो जो न्यूयॉर्क है ये हडसन नदी के किनारे बसा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। न्यूयॉर्क जो है अमेरिका का प्रमुख शहर है जो कि हडसन नदी के किनारे बसा हुआ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। हम बात कर लें यहाँ पर बर्लिन की, तो बर्लिन क्या है? तो बर्लिन जो है ये जर्मनी की राजधानी है, ठीक है। और बर्लिन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ये स्प्री नदी के किनारे बसा हुआ है। दोस्तों ऑप्शन थोड़े से मिसप्रिंट हो गए हैं, लेकिन हम फैक्टों को बिल्कुल बराबर तरीके से समझेंगे। बर्लिन जो है ये जर्मनी की राजधानी है और ये स्प्री नदी के किनारे बसा हुआ है। हम बात करें पेरिस की, तो जो पेरिस है ये क्या है? फ्रांस की राजधानी है, ठीक है। और ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ये सीन नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। और वाशिंगटन डीसी जो है ये अमेरिका की राजधानी है, ठीक है। और वाशिंगटन डीसी जो है ये पोटोमेक एक नदी है, उसका नाम है पोटोमेक, ये पोटोमेक नदी के किनारे बसा हुआ है। दोस्तों ये क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, तो इनको आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांडू के हिंडोलना महल का निर्माण किसने करवाया था? तो मांडू के हिंडोलना महल का निर्माण करवाया था मालवा के शासक होशंग शाह ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए जो हिंडोलना महल है ये क्वेश्चन पूछा जाता है कहाँ पर स्थित है, तो एमपी का एक ज़िला है धार ज़िला, ठीक है। एमपी का एक ज़िला है धार ज़िला, यहाँ पर एक स्थान है बहुत ही फेमस मांडू, ठीक है। यहीं पर ये जो हिंडोलना महल है ये स्थित है। और ये जो हिंडोलना महल है इसकी जो दीवारें हैं, ठीक है, वो हिलती हुई महसूस होती हैं, ठीक है। कैसी? हिलती हुई महसूस होती हैं, इसी के कारण इसका नाम क्या है? हिंडोलना महल रखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाने वाला विश्व का सर्वोच्च पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार है? तो विश्व का सर्वोच्च पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार कौन सा है? गोल्डन पांडा पुरस्कार। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जो गोल्डन पांडा पुरस्कार है ये पर्यावरण संरक्षण को प्रोत्साहन देने के लिए दिया जाता है। और जो पर्यावरण पुरस्कार है इसको ग्रीन ऑस्कर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ग्रीन ऑस्कर पुरस्कार किसको कहा जाता है? तो गोल्डन पांडा पुरस्कार को ही कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री नामक पुस्तक किसने लिखी? तो ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री नामक पुस्तक जो है ये लिखी देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इन्होंने ये पुस्तक कब लिखी थी? तो इन्होंने ये पुस्तक जो है ये 1934 में लिखी थी, ठीक है। इनकी एक और पुस्तक है जो पूछी जाती है, इनकी एक पुस्तक का नाम है भारत की खोज या फिर discovery of India. Next question है, चर्चित पुस्तक लाइफ डिवाइन किस महान पुरुष द्वारा लिखी गई? तो जो लाइफ डिवाइन पुस्तक है ये लिखी गई थी अरविंद घोष के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अरविंद घोष की एक और पुस्तक पूछी गई थी प्रीवियस रेलवे एग्जाम में, उस पुस्तक का नाम था सावित्री, ठीक है। सावित्री पुस्तक किसने लिखी थी? ये भी अरविंद घोष ने ही लिखी थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यूबीसी का प्रमुख कार्य क्या होता है? तो देखिए डब्ल्यूबीसी का प्रमुख कार्य होता है ये हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता पैदा करती है, ठीक है, रोग प्रतिरोधक क्षमता पैदा करती है, अर्थात शरीर को रोगों से संक्रमण होने से बचाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान अर्धसंघात्मक है, किसने कहा? तो भारतीय संविधान जो है ये अर्धसंघात्मक है, ये कहा था केसी व्हीलर ने। किसने? केसी व्हीलर ने कहा था। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए जो केसी व्हीलर हैं इनकी एक पुस्तक है, ठीक है, इनकी पुस्तक का नाम क्या है? तो इनकी पुस्तक का नाम है फेडरल गवर्नमेंट, ठीक है, फेडरल गवर्नमेंट इनकी पुस्तक का नाम है। इसी पुस्तक में इन्होंने भारत को अर्धसंघात्मक यानी कि क्यूसी, क्यूसी फेडरल कहा, ठीक है। इंग्लिश में भी पूछे तो अर्धसंघात्मक को क्या बोलते हैं? क्यूसी फेडरल बोलते हैं। किस पुस्तक में कहा था इन्होंने? तो इनकी एक पुस्तक है फेडरल गवर्नमेंट, इसमें भारतीय संविधान को अर्धसंघात्मक कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शराब और पानी के मिश्रण से पानी को अलग किया जा सकता है, यानी कि जो एल्कोहल और वाटर का जो मिश्रण है, ठीक है, जो मिक्सचर है, उसमें से वाटर को कैसे अलग करेंगे, पानी को कैसे पृथक करेंगे? तो देखिए आसवन विधि के द्वारा, ठीक है, जो डिस्टिलेशन प्रोसेस है उसके द्वारा शराब और पानी के मिश्रण में से पानी को अलग किया जाता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर 24 क्वेश्चन है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? अफ्रीका है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। कितने महाद्वीप हैं टोटल? तो महाद्वीपों की संख्या है 7। सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? सबसे बड़ा महाद्वीप जो है एशिया महाद्वीप है, दूसरा अफ्रीका है, और तीसरा कौन सा है? तो तीसरा जो है उत्तरी अमेरिका है, और चौथा है दक्षिणी अमेरिका, ठीक है। और सबसे लास्ट का सबसे छोटा महाद्वीप यदि पूछा जाए तो सबसे महाद्वीप जो है वो है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। तो नंबर 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इटली की राजधानी रोम किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो इटली की राजधानी क्या है? रोम है, और ये जो रोम है ये टाइबर नदी के किनारे बसा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। हम यहाँ से बात कर रहे हैं टेम्स नदी की। तो देखिए टेम्स नदी के किनारे बसा हुआ है लंदन। क्या बसा हुआ है? लंदन। और जो लंदन है ये ब्रिटेन की राजधानी है। और डैन्यूब नदी जो है इसके किनारे बसा हुआ है बैना शहर, ठीक है, एक शहर का नाम है बैना, ये बसा हुआ है डैन्यूब नदी के किनारे। और जो बैना है ये ऑस्ट्रिया देश की राजधानी है, ठीक है। और यहाँ पर हम बात करें रावी नदी की, तो रावी नदी के किनारे बसा हुआ है लाहौर, ठीक है। जो रावी नदी है इसके किनारे बसा हुआ है लाहौर, लेकिन लाहौर जो है ये पाकिस्तान की राजधानी नहीं है, ठीक है। पाकिस्तान की राजधानी क्या है आपको पता है? लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। पाकिस्तान की जो राजधानी है उसका नाम है इस्लामाबाद, ठीक है। इस्लामाबाद जो है ये पाकिस्तान की राजधानी है, ठीक है, लाहौर नहीं है। कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं हमारे प्रीवियस वीडियो से।
नेपच्यून यानी कि वरुण ग्रह की खोज किसने की थी? ठीक है, इस क्वेश्चन को मैंने बिल्कुल डिटेल में समझाया है कि वरुण ग्रह की खोज किसने की थी और कब की थी, और ये जो चार ऑप्शन दिख रहे हैं, ठीक है, इन्होंने क्या क्या फेमस कार्य किए, यानी कि किस चीज़ की खोज की, कौन से सिद्धांत दिए, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई थी। तो यदि आपको पता है तो इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं, क्योंकि एक बार जो चीज़ें आप लिख देते हैं वो लाइफ में कभी नहीं भूलते। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट ज़रूर कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक, आपका एक पॉजिटिव कमेंट हमें अंदर से एनर्जी देता है और इसी प्रकार के हम इम्पोर्टेंट और धमाकेदार वीडियो लाते रहते हैं। तो दोस्तों क्या करना है, आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन भी दबा लेना है, ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। और इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए आपको क्या करना है, तो इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए आपको हमारी प्लेलिस्ट को विजिट करना है। प्लेलिस्ट की लिंक आपको कहाँ पर मिलेगी, तो प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगी या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर अभी आपको इम्पोर्टेंट तीन प्लेलिस्ट जो है स्क्रीन पर दिख रही होंगी उनको देख लें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।